इनकी बेटियां करें तो लव, दूसरों की करें तो जिहाद। CM बघेल ने बोला भाजपा पर हमला। छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल ने बुधवार को लव जिहाद के मसले पर विपक्षी बीजेपी के नेताओं पर करारा हमला बोला है। उन्होंने बीजेपी नेताओं पर कटाक्ष करते हुए कहा कि इनकी बेटियां करें तो लव और दूसरों की करें तब जिहाद। बघेल बिलासपुर जिले के अकलतरी गांव पहुंचे और एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बीजेपी पर इल्जाम लगाया है कि भाजपा बेमेतरा के बिरनपुर गांव में हुई हिंसा की घटना पर सियासी रोटी सेकने का प्रयास कर रही है। मुख्यमंत्री बघेल ने यह भी कहा कि बीजेपी ने ना तो घटना की जांच की, ना ही रिपोर्ट का इंतजार किया और दूसरे दिन बंद का आह्वान कर दिया। ऐसे में स्थिति ऐसी पैदा हो गई जैसे छत्तीसगढ़ में पता नहीं क्या हो गया। दो बच्चों के बीच झगड़े में मौत हुई, ये दुखद है, इसे उचित नहीं ठहराया जा सकता, मगर इसकी आड़ में राजनीतिक रोटी सेकने का प्रयास हो रहा है। मुख्यमंत्री बघेल ने लव जिहाद के मुद्दे पर बीजेपी नेताओं पर हमला बोलते हुए कहा है कि वे लव जिहाद की बात करते हैं। बीजेपी के बड़े नेताओं की बात करें तो अब तो उनकी बेटियों ने किसके साथ शादी की है? जी हाँ, मुसलमानों से। वो लव जिहाद नहीं है। छत्तीसगढ़ के सबसे बड़े नेता की बेटी पता नहीं कहाँ है, वह लव जिहाद नहीं है। इनकी बेटियां करें लव तो दूसरे करें तो जिहाद। बघेल ने बीजेपी नेताओं पर बड़ा सवाल खड़ा कर दिया है कि वे इसे रोकने के लिए क्या कर रहे हैं। आपको सिर्फ राजनीतिक रोटियां सेकनी आती हैं। अपने दामाद को मंत्री बनाकर रखते हैं, सांसद बनाकर रखते हैं, पर दूसरों के लिए दूसरा कानून लगाते हैं। दोस्तों, बता दें आपको कि बिरनपुर गांव में हिंसा की घटना के बाद साहू समाज के अधिकारियों से उनकी मुलाकात हुई थी। घटना की कमिश्नर से जांच कराने के आदेश हो चुके हैं। सरकार ने मृत युवक के परिवार को 10 लाख और एक सरकारी नौकरी देने का वादा किया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।